नमस्कार, मैं हूँ स्मिता उपाध्याय और आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar. उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद जिले के लोनी इलाके में बुजुर्ग की पिटाई का वीडियो वायरल हुआ था। अब इस मामले को लेकर पुलिस का एक्शन लगातार जारी है। सूत्रों की माने तो अब्दुल समद की पिटाई को धार्मिक रंग देकर उसको बड़ा मुद्दा बनाकर यूपी के कई शहरों में सांप्रदायिक दंगा भड़काने की साजिश की गई थी, लेकिन योगी की पुलिस ने इस पूरी साजिश को बेनकाब कर दिया। अब इस मामले में समाजवादी पार्टी के नेता उम्मेद पहलवान पर दंगा फैलाने की साजिश रचने का आरोप है। दरअसल Social Media पर वायरल हुए एक वीडियो में दावा किया गया कि एक बुजुर्ग मुस्लिम को चार लोगों ने मिलकर बुरी तरह पीटा, उससे जबरदस्ती जय श्री राम के नारे लगवाए और उसकी दाढ़ी काट दी। यह वीडियो Social Media पर तेजी से वायरल हो रहा था, लेकिन वीडियो के पीछे की सच्चाई कुछ और है। पुलिस ने वायरल वीडियो में किए गए इन सभी दावों के पीछे की असली वजह बताई है। पुलिस का कहना है कि इस पूरी घटना के पीछे की वजह तांत्रिक साधना है। पीड़ित बुजुर्ग ने आरोपी को कुछ ताबीज दिए थे, जिनके परिणाम न मिलने पर नाराज आरोपी ने इस घटना को अंजाम दिया। पुलिस ने यह भी बताया कि पीड़ित ने अपनी एफआईआर में जय श्री राम के नारे लगवाने और दाढ़ी काटने की बात दर्ज नहीं कराई है। सपा नेता उम्मेद पहलवान ने ही अब्दुल समद का फेसबुक लाइव किया था और फेसबुक लाइव के दौरान दावा किया था कि अब्दुल समद की जबरदस्ती पिटाई की गई और उसे जय श्री राम बोलने के लिए कहा गया, साथ ही उसकी दाढ़ी भी काट दी गई। लेकिन बाद में पुलिस की जांच में यह बात झूठ निकली। मामले को सांप्रदायिक रंग देने और उन्माद फैलाने की साजिश रचने के लिए UP Police ने समाजवादी पार्टी नेता उम्मेद पहलवान के खिलाफ गंभीर धाराओं के तहत केस दर्ज किया है। UP Police उम्मेद पहलवान की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी भी कर रही है और वह पुलिस के डर से कहीं छिपा हुआ है। इस बीच पिटने वाले व्यक्ति अब्दुल मसद का एक और वीडियो सामने आया है, जिसमें वह कह रहा है कि इंतजार नाम के व्यक्ति ने उससे परवेज गुर्जर को ऐसा ताबीज बनाकर देने के लिए कहा था जिससे परवेज गुर्जर इंतजार के वश में आ जाए। अब्दुल मसद के इस वीडियो में उसकी दाढ़ी कटी हुई नजर आ रही है, जबकि फेसबुक लाइव के दौरान उसकी दाढ़ी कटी हुई नहीं देखी गई। बता दें कि यह मामला लगातार बढ़ता जा रहा है। राजधानी दिल्ली के तिलक नगर थाने में इससे जुड़ी एक शिकायत दर्ज कराई गई है। बॉलीवुड अभिनेत्री स्वरा भास्कर ट्विटर इंडिया के हेड मनीष समेत अन्य लोगों के खिलाफ भड़काऊ ट्वीट करने के मामले में शिकायत दर्ज कराई गई है। हालांकि पुलिस ने एफआईआर अभी दर्ज नहीं की है।